क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में इन्होंने बोला है, एक a tree is broken at height of 5 meter from the ground and its top touches the ground at a distance of 12 meter from the base of the tree. Find the original height of the tree. बहुत ही इजी है। एक ट्री है जो कि टूट गया है, टूटने के बाद जैसे ये ट्री है, इतनी हाइट थी उसकी, मैं इसको करके दिखाती हूँ तभी समझ में आए। तो जैसा कि इन्होंने क्वेश्चन में बोला है वैसे ही हमने फिगर ड्रॉ कर लिया। एक ट्री है, हमें नहीं पता उस ट्री की लेंथ कितनी है, बस हमें ये पता है कि वो पांच मीटर ऊपर से ही टूट जाती है एंड टूटने के बाद वो ट्वेल्व मीटर बेस के बाद टच करती है। मतलब यहां से अगर वो टूटी है बीच से तो वो इतनी दूरी पे आके, पेड़ से इतनी दूरी पे आके वो टच कर रही है ग्राउंड को। तो ये डिस्टेंस ट्वेल्व मीटर है एंड ये फाइव मीटर गिवन है। हमें ये फाइंड आउट करना है। इस, इसको फाइंड आउट करने के बाद ये अपने आप पता चल जाएगा, क्योंकि इतना ही तो टूटा है ना टे, इतना ही टूट के इसमें आ गया है, है ना, मतलब ये पार्ट ही इसके बराबर होगा। से लिख दो एसीबी जो है ट्री रिप्रेजेंट कर रहा है जब वो टूटा नहीं था। जैसे ही वो पॉइंट सी से टूटता है तो ए को टच कर लेता है, है ना, तो ये लिख दिया हमने। और एबीसी एक ट्रायंगल हमने देख लिया, ए बी ए बी सी, और ए बी की लेंथ उन्होंने ट्वेल्व मीटर की है क्योंकि ट्वेल्व मीटर डिस्टेंस पे ही वो टूट के नीचे गिरा है, ठीक है। बी सी की लेंथ हमें फाइव मीटर गिवन है, तो लिख दो यहाँ पे A B C equals to A C का square equals to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ए बी की वैल्यू फाइव मीटर, ट्वेल्व मीटर और बी सी की वैल्यू फाइव मीटर, दोनों का स्क्वायर करने के बाद ये आएगा one forty four and twenty five, plus करोगे तो वन सिक्सटी नाइन आएगा एंड वन सिक्सटी नाइन का स्क्वायर रूट होता है थर्टीन। दैट मीन्स कि ए सी जो है वो थर्टीन मीटर है। तो हाइट क्या हो जाएगी ट्री की, फाइव मीटर से टूटा था, thirteen plus five is eighteen metre, मतलब जो टोटल ये लेंथ है ना वो एटीन मीटर आ गई और वो फाइव मीटर से टूट गया। तो इस तरीके से क्वेश्चन हमने फाइव को सॉल्व कर लिया, ठीक है। नंबर क्वेश्चन में इन्होंने बोला है क्यू एंड आर जो है पी क्यू आर के twenty five degree and sixty five degree है। Write which of the following is true, ये है, इसमें से बताना है कौन सा ट्रू होगा, ठीक है। तो मैंने इस तरीके से वो डायग्राम बना लिया। पी क्यू आर में L P Q plus Q R P plus R P Q one eighty degree. हमें, हमने पता है कि जो एंगल सम प्रॉपर्टी होती है ट्रायंगल की वो वन एटी डिग्री का होता है। तो इस तरीके से हमने इन तीनों एंगल को सम करके दिखा दिया कि वो वन एटी डिग्री होगा। अब जो जो हमें गिवन है P Q R, P Q R given है twenty five and Q R P, Q R P given है सिक्सटी फाइव और हमें आर पी क्यू तो पता करना है ये वाला वन एटी डिग्री, तो इन दोनों को प्लस करोगे तो नाइन्टी हो जाएगा, ये नाइन्टी यहाँ के सब्ट्रैक्ट करेगा तो ये इसकी वैल्यू में पता चल गई नाइन्टी डिग्री। इतना समझ में आया।
अभी आ जाना चाहिए समझ में, क्योंकि हमने इससे पहले वाले एक्सरसाइज में यही फाइंड आउट किया है, है ना, कि कैसे हम एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज करके एंगल को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हमें पता है राइट एंगल में जो है पी क्यू आर जो है, पी क्यू आर पी पे राइट एंगल है ना, पी पे राइट एंगल है, ये जो है राइट एंगल है, तो हाइपोटेन्यूज लग जाएगा। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल्स टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, क्योंकि हमें ये तो बताया गया ना अगर राइट एंगल triangle है तो वो राइट एंगल है तो हाइपोटेन्यूज का फॉर्मूला लगेगा। तो क्यू आर का स्क्वायर इक्वल्स टू होगा बे पी आर का square plus Q R, Q P का स्क्वायर। ये जो गिवन है ना सेकेंड वाले में वो करेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पी आर, पी आर जो है sixty five and Q P, Q P twenty five, ये नाइन्टी के बराबर है, इन दोनों का प्लस करोगे तो नाइन्टी। और हमने क्या देखा था, हाइपोटेन्यूज इक्वल्स टू इन दोनों का स्क्वायर करोगे तो प्लस करके इक्वल बराबर होना चाहिए। तो यही जो इक्वेशन है वो सही बता रहा है, ठीक है। इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लिया। सेवन में हमें बताना है find the perimeter of rectangle जिसकी एक लेंथ है फोर्टी सेंटीमीटर एंड डायगोनल है फोर्टी वन सेंटीमीटर। तो ये भी बहुत ईजी है, करके देखते हैं। देखो मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल बना लिया, उन्होंने बोला है डायगोनल फोर्टी वन सेंटीमीटर है एंड एक साइड फोर्टी सेंटीमीटर है। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, उसका पेरीमीटर। पेरीमीटर फाइंड आउट करने के लिए हमें ब्रेड्थ भी पता होनी चाहिए, है ना, तभी तो two into L plus B करोगे। तो जो जो गिवन है वो लिख दिया हमने। राइट एंगल triangle में देखो ये हाइपोटेन्यूज बन रहा है, ये बेस बन रहा है और ये परपेंडिकुलर, तो बस वही फॉर्मूला लगा दो, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल्स टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। क्योंकि बेस हम, क्योंकि हमें जो ये परपेंडिकुलर है नहीं पता, तो बस इसका कर लो, वो सिक्सटीन हंड्रेड आ जाएगा। ये सिक्सटीन हंड्रेड यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देगा हाइपोटेन्यूज में से, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी एटी वन। रूट एटी वन का होता है नाइन सेंटीमीटर, रूट एटी वन जो है, एटी वन का स्क्वायर रूट होता है नाइन सेंटीमीटर। तो नाइन सेंटीमीटर जो है ब्रेड्थ आ गई। तो ब्रेड्थ पता चल गई, तो हमें पता है क्या होता है पेरीमीटर राइट एंगल का, two into L plus B, two into forty plus nine करोगे क्योंकि फोर्टी लेंथ गिवन है ना, और नाइन हमने फाइंड आउट कर लिया ब्रेड्थ, तो बस फोर्टी नाइन इंटू टू करोगे तो नाइन्टी एट, तो रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या आ जाएगा नाइन्टी एट सेंटीमीटर। तो बहुत ही इजी तरीके से हमने इसको कर लिया, ठीक है। बस हमें इमेजिन करना था कि कहाँ पे ये राइट एंगल triangle बन रहा है एंड ब्रेड्थ नहीं पता तो उसको फाइंड आउट करके हमें पेरीमीटर बताना है। क्वेश्चन नंबर एट में जो लास्ट है इसमें इन्होंने बोला है डायगोनल्स जो है रोम्बस के उनका एक सिक्सटीन सेंटीमीटर है measurement and thirty centimetre. Perimeter find out करना है, तो पेरीमीटर फाइंड आउट करने के लिए हमें पता होना चाहिए फोर इंटू साइड होता है, तो हमें तो यहाँ साइड दी है ना सिक्सटीन और थर्टी सेंटीमीटर, डायगोनल्स का दिया है, साइड नहीं पता, डायगोनल्स मतलब जो क्रॉस कर रहे हैं, तो उस डायगोनल की हेल्प से हम पहले उसका साइड फाइंड आउट करेंगे, फिर पेरीमीटर का फॉर्मूला लगाएंगे जो होता है फोर इंटू साइड।
देखो, मैंने यहाँ पे रोम्बस बना लिया और उन्होंने बोला है एक उसका मेजरमेंट 16 और 30 सेंटीमीटर। आप ध्यान से देखो इसको, ये राइट एंगल नहीं बन रहा है ऐसे, है ना, माना कि थोड़ा सा टेढ़ा हो गया बट ये triangle ही बन रहा है एक तरीके से। ये बेस हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हाइपोटेन्यूज हो गया, तो triangle बन रहा है ना। तो बस निकाल लो इसको। तो यहाँ पे लिख दिया डायगोनल एसी की वैल्यू थ्री थर्टी सेंटीमीटर। और हाँ, आप इसको गलती मत करना कि सिर्फ इसका साइड दिया है, ये पूरे की वैल्यू थर्टी सेंटीमीटर है, मैंने यहाँ लिखा बस है, ठीक है। तो diagonals thirty centimetre AC and DB की वैल्यू सिक्सटीन सेंटीमीटर। डायगोनल्स होते हैं रोम्बस के, वो राइट एंगल पे ही बाइसेक्ट करते हैं, इतना आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब इसकी, क्योंकि हमें इतना ही फाइंड आउट करना है ना, तो इसकी हाफ वैल्यू पता होना चाहिए। तो ओ डी इक्वल्स टू होगा जो इसकी लेंथ है उसको डिवाइड बाई टू, क्योंकि ये दो पार्ट है ना, मिडिल पॉइंट में ही तो बाइसेक्ट कर रहा है, तो O D equals to D B upon two, तो सिक्सटीन अपॉन टू करोगे तो एट सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है। ओ सी इसकी फाइंड आउट करने के लिए इसको डिवाइड करोगे टू से तो फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो इतने की वैल्यू फिफ्टीन मतलब हाफ हो जाएगी, सिक्सटीन है तो ये एट हो जाएगा, थर्टी है तो फिफ्टीन। अब इस तरीके से कर लो, hypotenuse equals to base square plus perpendicular square. तो डीसी जो है इसकी वैल्यू, ये हाइपोटेन्यूज है ना, इसकी वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, एट का स्क्वायर प्लस से फिफ्टीन का स्क्वायर प्लस करने के बाद जो वैल्यू आएगी हाइपोटेन्यूज हो जाएगी। तो यहाँ पे कर दिया, वैल्यू आई टू एटी नाइन। अब टू एटी नाइन का रूट क्या होता है, सेवनटीन, दैट मीन्स इसकी वैल्यू सेवनटीन है। तो हमें पता चल गया पेरीमीटर, साइड पता चल गई ना सेवनटीन, तो पेरीमीटर क्या होता है रोम्बस का, फोर इंटू साइड। अगर ये सेवनटीन है तो ये भी सेवनटीन होगा, ये भी सेवनटीन है, ये भी सेवनटीन, तो सेवनटीन इंटू फोर करोगे तो सिक्सटी एट सेंटीमीटर हो जाएगी। तो देखा हमने इतने इजी तरीके से फाइंड आउट कर लिया, और इसी तरीके से ये एक एक्सरसाइज और ये चैप्टर भी एंड होता है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उसको कमेंट करना, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे मैं, अ, नेक्स्ट चैप्टर कराऊंगी। बाय।